आज का आजाद सिपाही अखबार आपने पढ़ा क्या? पढ़ते रहिए अपना लोकप्रिय दैनिक अखबार आजाद सिपाही।
आजाद सिपाही के विशेष कार्यक्रम आजाद बोल में मांडर विधानसभा के सभी जनप्रतिनिधि से दिन प्रतिदिन आजाद सिपाही द्वारा चुनाव की तैयारियों को लेकर विशेष बातचीत की जा रही है। इसी कड़ी में आज मांडर विधानसभा की प्रत्याशी हेमलता उरांव से आज संवाददाता आसिफ रजा ने बातचीत की। आइए देखते हैं क्या कहा हेमलता उरांव ने।
नमस्कार, आप देख रहे हैं आजाद सिपाही का यूट्यूब चैनल। मैं हूं आसिफ। विधानसभा का चुनाव चल रहा है, ऐसे में दूसरे चरण में मांडर में विधानसभा में भी चुनाव होना है और इस चुनावी दौड़ में कई दिग्गज इस चुनाव में कूद चुके हैं। ऐसे में आजसू भी जो कहती है महिलाओं की आधी आबादी को आधी शक्ति, महिलाओं को 50% आरक्षण की जो आजसू बात करती है, वही आजसू मांडर में भी अपना प्रत्याशी दिया है हेमलता उरांव के रूप में। आज उन्हीं के पास मांडर विधानसभा के मांडर क्षेत्र में हम मौजूद हैं और हमारे साथ मैडम हैं। हम इनसे जानेंगे कि इस बार पहली बार वो चुनाव में आ रही है विधानसभा का, क्या रणनीति है, क्या तैयारी है, चुनाव को लेकर कैसा जनसमर्थन मिल रहा है क्षेत्र में, इन सभी बात को जानेंगे। मैडम, कैसा जनसमर्थन मिल रहा है आपको इस चुनाव में?
लोगों का बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है। लोग जहां भी जा रहे हैं, लोग पार्टी से जुड़ भी रहे हैं और लोगों के मुंह पर यह भी है कि हाँ, इस बार आजसू को जिताना है, ये सुनने में आ रहा है। लोगों का कॉपरेशन बहुत अच्छा है।
कल सुदेश जी का कार्यक्रम होना है, विधानसभा स्तर का कार्यक्रम है, भीड़ को लेकर क्या आकलन है, आप आश्वस्त हैं?
बिल्कुल आश्वस्त है। जनता जान रही है किसको देना है, इसलिए भीड़ को बुलाने की जरूरत नहीं है। आजसू पार्टी के समर्थक खुद सुनकर ही दौड़े चले आएंगे, इतना विश्वास है।
तीन बड़े दल इस चुनावी मैदान में हैं जो आपको घेरने की रणनीति बनाए हुए हैं। दो राष्ट्रीय पार्टी और एक पूर्व विधायक रह चुके और मंत्री भी रह चुके हैं यहाँ से बंधु तिर्की। ऐसे में आप इस नैया को पार कैसे लगाइएगा?
किसी की किसी का भी कुछ भी नहीं चलेगा। हेमलता उरांव आगे बढ़ेगी और केला है, केला छाप एक खांधी में एक ग्रुप में रहता है और ये ग्रुप एक बहुत मजबूत संगठन है और इसको तोड़ पाना, भेद पाना बहुत मुश्किल है किसी को।
सुदेश जी हर मंच से कह रहे हैं कि इस बार गांव की सरकार, क्या वाकई गांव में आपको समर्थन मिल रहा है? महिलाएं क्या अपेक्षित है आपसे, प्रभावित है?
बिल्कुल, इस बार गांव की सरकार, निश्चित रूप में गांव की सरकार है भी। मैं भी एक गांव से बिलोंग करती हूँ, मैं भी पंचायती व्यवस्था के तहत चुनी हुई जनप्रतिनिधि हूँ और वही सिस्टम को, गांव के सरकार को, जो हम लोगों की पार्टी का सोचा हुआ एक प्लान है, उस प्लान को हम लोग बहुत अच्छे से ज़मीन पर उतारेंगे और यही सोच के तहत हम लोग चल भी रहे हैं।
कई दल के नेताओं से हमारी बात हुई, कहते हैं, तंज कसते हैं कि आसू कहाँ है, इस इस मांडर विधानसभा में ऐसी कल्पना ना करे। आप इन इन बातों का जवाब कैसे देना चाहेंगे?
कहने वालों को कहते कहने दीजिए, हाथी चले बाजार, कुत्ता भूके हजार।
ये थी हेमलता उरांव, जिन जीत के प्रति पूरी तरीके से आश्वस्त है, कहती हैं कि इस दौड़ में हमारे पीछे कोई नहीं है और इस बार निश्चित रूप से आसू पार्टी का परचम मांडर विधानसभा में लहरेगा। कैमरामैन दानिश के साथ आसिफ रजा।